नमस्कार दोस्तों, व्याख्याता परीक्षा देने जा रहे सभी विद्यार्थियों को ढेर सारी शुभकामनाएं। यह वीडियो आपके पहले पेपर में, विशेषकर जो 11 तारीख को है, तो हम इम्पोर्टेंट 11 बातें, 11 बिंदु देखेंगे जो निश्चित रूप से आपके gk paper में आपके कुछ अंक बढ़ाने वाले साबित होंगे। जितने आपके आने वाले हैं उससे और ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलने वाला है। तो सारी बातें इसमें हमने कर ली है कि कितने जो है आपको क्वेश्चन करने चाहिए और क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी है, जिससे कि आप एकदम तसल्ली से, इत्मीनान से आप पेपर को अपनी पूरी क्षमता और योग्यता से हल कर सकें। तो यह व्याख्याता भर्ती के लिए सभी जो पेपर होने वाले हैं उसमें भी उपयोग रहेगा, विशेषकर कल जो है 11 तारीख को। तो देखो, पहली बात दोस्तों, आप प्रवेश पत्र को 2 मिनट निकाल के, इतनी किताबें पढ़ी हैं, अब 2 मिनट निकाल के उस पर जो दिए गए निर्देश है उनको पढ़ लीजिए। उस पर जहाँ फ़ोटो चिपकानी है फ़ोटो चिपका लीजिए। वहाँ जाकर फेविस्टिक लाओ, फेविकोल लाओ, ये आपको नहीं करना है। आईडी कार्ड अपना रख लीजिए, विशेषकर आधार कार्ड, फ़ोटोयुक्त पहचान पत्र ओरिजिनल अपने पास रख लीजिए, एक फ़ोटोकॉपी भी ले लीजिए। हालांकि फ़ोटोकॉपी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, फिर भी आप जो दिशा निर्देश है उसको देख लेवें। अभी आप पर्स में डाल दें, अभी आप बैग में डाल लेवें, पॉकेट में डाल के रख लेवें। दूसरा है सेंटर आप कंफर्म कर लेवें अच्छी तरह से। कई बार क्या होता है, कुछ माइनर एड्रेस का अंतर होता है, हम जल्दबाजी में जो है ना देखते नहीं हैं, प्रवेश पत्र को नहीं देखते हैं, नोट्स किताबें उसी को देखते रहते हैं। तो एक बार आप अच्छे से सेंटर देख लीजिए, मिलान कर लीजिए, किसी आसपास से पूछ लीजिए, गूगल पे सर्च कर लीजिए। 10 मिनट आप प्रवेश पत्र को भी दीजिए, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नहीं तो फिर हम ऐन वक्त पे सेंटर पे पहुंचते हैं, फिर पता चलता है कि दूसरा था तो गड़बड़ हो जाती है। ड्रेस कोड जो बताया गया है प्रवेश पत्र के ऊपर, जैसा कि आरपीएससी हर बार करती है, तो आप कीमती चीज़ पहन के नहीं जाएं, विशेषकर महिला अभ्यर्थी, जैसे मान लो कान के है, गले के हैं, आभूषण है, सोने की चीज़ है, वहाँ रखने की टेंशन रख दी तो एग्ज़ाम में बैठे बैठे उसको वापस लेने की टेंशन, तो इतनी टेंशन की आवश्यकता ही क्या है। आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, कोई शादी ब्याह में तो जा नहीं रहे, तो पहले से ही घर पे ही सुरक्षित रखे जाएं। मोबाइल का भी आप इस प्रकार से मैनेज करें कि कोई साथ में हो, कोई गाड़ी हो, कोई और हो तो ठीक है, नहीं तो फिर मोबाइल का भी आप जैसे कोई सस्ता वो जो होता है ना कीपैड वाला, वैसा ले जाओ। आपको इतना इमरजेंसी है कांटेक्ट करने के लिए, कुछ भी हो आप अपने स्तर पे पहले से रखें। ज़रूरी नहीं है कि आपको सेंटर वाले कोई मोबाइल के रेंज की व्यवस्था कर दें। कुछ लोग वहाँ बैग की सुविधा रख देते हैं, कुछ नहीं रखते, अड़ोस पड़ोस में कहीं आपको रखनी पड़ती है। तो ड्रेस कोड में जो भी है, टी शर्ट, चप्पल, अब कहीं जानबूझ के, बड़ी एक हंसी की और सोचने वाली बात है कि पढ़े लिखे लोग एग्ज़ाम देने जाते हैं, साफ लिखा हुआ है प्रवेश पत्र के कि लंबी बाजू मत पहनो, फिर वो पहन के जाएंगे, वहाँ पुलिस वालों की मशक्क़त बढ़ाएंगे, फिर वो कैंची से काटेंगे, फिर अखबार में फ़ोटो आएगी, क्या आपको आनंद आएगा? कुछ ऐसे विद्यार्थी है पता नहीं, तो क्यों आप फालतू में अपना बर्डन बढ़ा रहे हो? जैसा लिखा गया है उसको आप क्यों ना फॉलो करें।
कानून का फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। एक घंटा पहले पहुँचे, जैसा उस पर लिखा है प्रवेश पत्र, हालांकि मैंने अभी किसी का देखा नहीं है, फिर भी आप उसमें देख लो, एक घंटा पहले का लिखा है मतलब आठ बजे पहुंचना है तो आठ का ही प्रयास करें। गलती कौन करते हैं REET में देखें ना कई उदाहरण कि जो नज़दीक था उसने सोचा कि सेंटर सामने ही है, थोड़ा और देख लेते हैं, थोड़ा और देख लेते हैं, और हुआ ये कि वो सेंटर पहुंचा लेट पंद्रह मिनट, यानी मान लो एक घंटे की बजाय पैंतालीस मिनट पहले, और उसको प्रवेश ही नहीं करने दिया। तो अब देखो निर्देश है वो, अब आप उनसे रिक्वेस्ट करोगे, हाथ जोड़ोगे, उसमें क्या फ़ायदा। तो कोशिश यही करें ना, देखो किसी के साथ कोई रियल में ही कोई कारण हो गया, गाड़ी पंचर हो गई, कोई और बात हो गई, बारिश आ गई, वो एक अलग घटना है, जानबूझकर क्यों लेट कर रहे हो। तो ये बात अगले देखो, इन सब चीज़ों से आपके मानसिक शांति बनती है। बहुत सारा पढ़ लिया, सेंटर में आप आधे घंटा पहले पहुंच रहे हैं, सांस फूली हुई है, कुछ पता नहीं है कहाँ पे कमरा है, तो आपका दिमाग है स्थिर हो गया ना। पंद्रह मिनट तो नॉर्मल होने में लगेंगे, और इस पेपर में इतना टाइम कहाँ है, टाइम बहुत कम है, दबा नब्बे मिनट आपको पूरे मिलेंगे। एक आज रात्रि में, यानी जिस दिन पेपर हो उससे पहले दिन रात्रि में नहीं कि बस आज ही सारा रिवीजन करके घोटेंगे, कुछ नहीं होना। अब इतना बड़ा कंपटीशन है, साल भर से छः महीने से आप पढ़ रहे हो, अब धैर्य और ठंडे दिमाग की ज़रूरत है, ठीक है ना। अब जैसे कितना ही कोई पहलवान हो, अखाड़ा में जाके उसको कुश्ती लड़नी है, तो अब वो एक्सरसाइज पहले इतनी कर लेगा, इतनी कर लेगा कि बस पहलवान को हराना है, तो वो इतनी ज़्यादा एक्सरसाइज से खुद पहले चित हो जाएगा। वहाँ जाके कुश्ती लड़ने लायक, यानी exam hall में भी तो आपको अपना दिमाग चलाना है और अपना अधिकतम आपको बेस्ट से बेस्ट आपको exam hall में देना है। तो वहाँ आपने अब मान लीजिए आपने तीन सौ पैंसठ दिन पढ़ाई की और वहाँ आपको नब्बे मिनट मिले हैं जिसमें आपको अपना ज्ञान, अपनी प्रस्तुति का सर्वोत्तम उपयोग करना है। तो इस दिमाग को कुछ उपयोग के लायक छोड़ोगे तब ये आएगा ना काम में। पहले ही इतना थका दिया कि एक तो सफ़र की थकान, फिर रात में नींद जो है वो नहीं ली, फिर टेंशन ले रहे हो कि रिवीजन रिवीजन रिवीजन, कि सुबह उठे कि रिवीजन आठ बजे तक रिवीजन करते जा रहे हो। इतना नहीं करना प्रिय विद्यार्थियों, ध्यान रखें कि रिवीजन ज़रूरी है मगर बेसिक चीज़ें भी ज़रूरी है। इस खोपड़ी को पाँच घंटे तो कम से कम आराम दे देना नींद लेकर। भोजन हल्का हो, बाहर का भोजन करेंगे, कचौरी समोसा मिर्ची बड़ा वगैरह ऐसी चीज़ें से बचना, तली भुनी चीज़ों से बाहर का खाना अवॉइड करें, घर का ले जाएं, संभव हो तो हल्का फुल्का खाएं। सुबह सुबह एग्ज़ाम देने से पहले ज़रूर कोई फलाहार, कोई सेव केला वगैरह, कोई और ड्राई फ्रूट या फिर कोई हल्का फुल्का नाश्ता ज़रूर लें, क्योंकि नहीं तो फिर क्या है थोड़ा सा फिर बार बार जो है ऐसे जो भी स्थिति हो आप समझ सकते हैं कि हल्का फुल्का नाश्ता कर लेवें आप, ठीक है ना। अब है ज़्यादा भारी नहीं करें सुबह नाश्ता ना, क्योंकि फिर एग्जाम में। अब है पानी की बोतल अपने पास रखें पारदर्शी, पारदर्शी यानी उसका स्टिकर हटा दें तो कोई ऑब्जेक्शन नहीं करेंगे कि भाई साहब पारदर्शी अंदर ले जाने दो, तो ले जाने देंगे लगभग। तो उसमें क्या होता है कि पानी पास में होता है ना बोतल, तो ये पूरा मनोवैज्ञानिक शोध ही है कि जब भी आपको लगे पाँच दस मिनट पंद्रह नहीं ऐसे दस तो नहीं, मान लो पंद्रह बीस मिनट आधी घंटा से जब आप याद आया आपको, या जब लग रहा है कि प्रश्न हो नहीं रहा, याद नहीं आ रहा, तो वहाँ पानी की एक घूंट लीजिए। पानी की घूंट पीते ही पूरी बॉडी का जो टेम्परेचर है और वो सारा बैलेंस होता है, बीपी वगैरह। पेन भी थोड़ा सा अच्छे एक दो ले लें, पारदर्शी हो, वहाँ आपको फेंकने नहीं पड़े। तो ब्लू ब्लैक तो ब्लू बहुत है जो घर से चला के ले गए और थोड़ा ठीक ठाक, थोड़ा मोटा चलता हो, ठीक चलता हो, तो ओएमआर भरने में थोड़ा फ़ायदा होता है। मैंने ओएमआर का अलग से एक वीडियो भी बनाया था, गोले भरने हो ना तो पहले तो एक ऐसे बिंदु बिंदु भी लगा सकते हो आप, जैसे जैसे पेपर सामने रखा, पहले में बी, दूसरा खाली छोड़ा, तीसरे में सी, बड़ी सावधानी से, ठीक है। फिर पेपर को अलग रखे, इनको गहरा कर दो। ध्यान रखना ये आपका भविष्य है। ये एक गोला भी है, तीसरे में शीर कर दिया डी, या फिर उत्तर होता है सी, ऑप्शन में है चार, जैसे संख्या आ गई ना कितने भौतिक भाग चार, उत्तर है सी, परंतु आप चार के चक्कर में इस चार को कर देते हो, तो ये बहुत बड़ी गलती जो है वो नहीं करनी है आपको। ध्यान रखना ओएमआर आपका भविष्य है। फिर भी अगर मान लो एक गलत बढ़ जाए तो भी ऐसा नहीं है कि ये लो बर्बाद हो गया, ऐसा नहीं है। वहाँ भी गलती होने के बाद भी वापस संभल जाना है। कोशिश करें गलती करे नहीं, कर दी तो ये नहीं कि उस गलती का इतना पश्चाताप करें, पछतावा करें कि आगे का भी नुकसान कर दें, ऐसा नहीं करना है। अब बात आती है पेपर शुरू किया, बैठ गए, पेपर खोला, खोलते देखा पहला ही प्रश्न समझ में नहीं, अरे कहाँ से आ गया, पढ़ा ही नहीं। दूसरा अरे इतना खतरनाक, तीसरा अरे नहीं आ रहा। तो इससे क्या होता है, फिर टेंशन आ जाती है। टेंशन होना स्वाभाविक है दोस्तों। एक तो बेरोजगारी का प्रेशर, एक विकट परिस्थिति में आपने इतनी तैयारी की, वो तो कोई मामूली चीज़ थोड़ी है, फिर इतनी बड़ी भर्ती, इतना बड़ा पद, तो सब कुछ चीज़ें ऐसे हैं कि भाई सिलेक्शन हो तभी हो। तो विशेषकर जो पढ़ने वाले हैं, और पढ़ने वाले विशेषकर महिला अभ्यर्थी बड़े प्रेशर में आ जाती है, सुनने में आता है, बताते हैं। और जो भी हो महिला पुरुष, आपको ध्यान रखना है कि शुरू में प्रश्न टफ आ गया ना, तो आपको क्या करना है, पेपर को उल्टा करो, पिचहत्तरवें क्वेश्चन से शुरू करो। वहाँ भी ऐसी स्थिति तो बीच में से शुरू करो, पहले कॉन्फिडेंस आने दो कि चलो हम कुछ तो कर रहे हैं ना, जो मिनिमम जो है ना क्वालिफाई एरिया वो तो आपको करना ही है ना, क्वालिफाई चालीस परसेंट के हिसाब से। जो क्वेश्चन थे कितने थे, तीस क्वेश्चन हो रहे थे ना, पिचहत्तर के हो गए डेढ़ सौ परसेंट, डेढ़ सौ के चालीस, हाँ, पाँचों एक सौ पचास का हो गया ना, पचास के चालीस प्रतिशत साठ, हाँ तो तीस, तीस क्वेश्चन तो आपको वो क्राइटेरिया रखना है कि तीस तो करें, तीस तो कर ही दोगे। आपके सब्जेक्ट के हो गए, करंट अफेयर, मैनेजमेंट, जीके, राजस्थान का इतने टाइम से पढ़ते आ रहे हो तो कर ही दोगे। कुछ रीजनिंग वाले भी हो जाएंगे, मैथ वालों के मैथ के मान लो कितने हल करें, ये इम्पोर्टेंट। अब आप ये सोचो कि पिछली बार तो लोगों ने कहा था पचास हो कम से कम तब होगा, पैंतालीस तो हो ही नहीं तो कुछ नहीं, ऐसा कहीं कोई लोहे की लकीर का नियम नहीं है दोस्तों। क्यों? क्योंकि जैसे मान लो जीके में आपके कम आए, सब्जेक्ट में अच्छे आ गए, जीके में बहुत अच्छे आए, सब्जेक्ट में कम आ गए, तो मेरिट पिछली बार कितनी रही, इस बार कितनी रही, हर सब्जेक्ट की हर साल अलग अलग मेरिट रहती है, कोई फिक्स नहीं है कि इतने करने से सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा कोई फिक्स नहीं है दोस्तों। और पेपर टफ है या इजी है वो भी exam hall में पता नहीं चलता, बाहर आते हैं ना तब पता चलता है। तो exam hall में तो आपको हर एक एक पर्सन को पढ़ना है, समझना है, आ रहा है तो उसको करना है। और किस हिसाब से, मान लो आपको लग रहा है कि चार ऑप्शन है और ये पढ़ा हुआ लग रहा है, कहीं ना कहीं पढ़ा है, ऐसे दिमाग कह रहा है कि कहीं ना कहीं पढ़ा है, तो उसको कर देना। ज़्यादा ऐसे एकदम आप सेफ चलोगे ना तो एग्जाम में तो फिर कन्फ्यूज़न तो हर सवाल में होता है, एकदम रटे हुए छोड़ के हर सवाल में कन्फ्यूज़न होता है। इसलिए इतना ज़्यादा आप डरना मत, थोड़ी तो रिस्क लेना, पर बहुत ज़्यादा तुक्केबाजी कि ये भगवान का नाम लेके, ये ये फलान जी का नाम लेके, ये ऐसे भी नहीं होगा, तुक्केबाजी से नहीं होता। मगर अनुमान जो है ना तभी आता है जब कहीं ना कहीं पढ़ा है, सुना है, या फिर तीन ऑप्शन को आपने, कितना भी बड़ा प्रश्न है, बहुत टफ प्रश्न है, ऑप्शन भी बड़े बड़े हैं, मगर देखा कि चौथा ऑप्शन इतना सरल था कि साफ साफ पता चल रहा है, तो ऐसी स्थितियां भी आती है। तो हर पर्सन को पढ़ना, ये नहीं कि बड़ा देखा तो उसको छोड़ दिया कि बड़ा पर्सन है, इतना भारी है, सात आठ फैक्ट है। कई बार वो डराने के लिए होता है कि स्टूडेंट पढ़ेगा ही नहीं डर के मारे, टाइम कम होगा। तो, तो ध्यान रखना हर पर्सन को, जैसे क्रिकेटर हर गेंद को खेलता है, वैसे हर प्रश्न के साथ आपको अच्छे से उसको प्ले करना है। तो समझ गए पेपर टफ हो तो क्या करना है, कितने हल करें। तो कितने हल का मेन तो आप ये ध्यान रखना कि तीस क्वेश्चन तो आपके सही हो रहे हैं ना कन्फर्म, तब आपके आत्मा को ऐसे है कि हाँ भाई ठीक है ये काम तो हुआ। अब आगे तो अब ये भी नहीं कि पहले आप उन तीस को ढूंढो, आपको अपनी गाड़ी चलने देनी है, पहला दूसरा तीसरा जो नहीं आ रहा। जैसे मान लो जिसको क्लियर कट है कि ये तो मुझे आएगा ही नहीं, चारों ऑप्शन देख लिए तो उसके क्रॉस लगा दो। पेपर में ऐसे हल्के फुल्के टिक लगा सकते हो दोस्तों, ये कोई नकल में नहीं आता कि आपने हल्का क्रॉस लगाया हल्का राइट लगाया और सही उत्तर के मान लो ऐसे कोई बिंदु लगाया, तो ऐसे फिर पता कैसे चलेगा। तो क्रॉस लगा दिया, कभी इसको नहीं करना। जिस पे ये है कि यार अभी दिमाग में नहीं आ रहा, बाद में आएगा, उसके गोला लगा दो कि उसको बाद में देखना है।
पेपर के पीछे लिख लो रफ में कि इन इन प्रश्नों को बाद में। हालांकि ध्यान रखना ज़्यादा टाइम नहीं है, सारे बाद के लिए मत छोड़ देना, ठीक है। अब है मैथ और रीजनिंग। अब देखो जो गणित के विद्यार्थी है वो तो चलो गणित को पहले आते कर सकते हैं, फिर भी मैं कहना चाहूँगा मत करना। क्यों? क्योंकि एक दो सवाल गणित में भी इतना उलझाने वाला देते हैं वो कि सारा टाइम दस मिनट ले लेता है, पाँच मिनट ले लेता है, बहुत होता है। क्योंकि एक क्वेश्चन को एक मिनट मिल रहा है लगभग आपको, उसमें गोला भी भरना है, पिछहत्तर क्वेश्चन है, नब्बे मिनट है मान लो। तो मैथ को तो जिन आर्ट वाले हैं वो तो शायद छेड़ेंगे नहीं, फिर भी ऐसा नहीं कि आप हाथ ही नहीं लगाओ, नज़र तो डाल ही लेना कि भाई क्या पता कोई एक इजी सवाल ही देते हैं। हो सकता है वो चालीस परसेंट की वजह से एक आधा सवाल इस बार कुछ इजी दे दें, पेपर का लेवल थोड़ा इजी आ जाए। वो ग्यारह तारीख वाला पेपर आएगा तभी पता चलेगा कि किस हिसाब से वो दे रहे हैं, कितने क्वेश्चन दे रहे हैं। वो भी इस यूट्यूब पर हम डाल देंगे, कोशिश करेंगे कि भाई ग्यारह बजे तक कोई विद्यार्थी भेज देगा, टेलीग्राम पे आ जाएगा तो हम उसको डाल देंगे पेपर exam hall से बाहर आने के बाद। तो मैथ रीजनिंग, रीजनिंग तो आर्ट वाले भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो रीजनिंग में भी क्या होता है, एक आधा सवाल ऐसा होता है कि टाइम ले लेता है और फिर हम उसके लिए एक ईगो का सवाल हो जाता है कि ये सवाल नहीं हो रहा मेरे से, निकाल के रहूँगा। तो ऐसा नहीं करना दोस्तों, वहाँ कोई ईगो नहीं रखना। वो एक सवाल आपके आगे के जीके के चार पांच सवालों को ले सकता है कि वो आप देखो ही नहीं, फिर वो मार नहीं भरो। तो ध्यान रखना अपने को वहाँ कोई इस प्रकार का कोई अहम नहीं रखना है। जो सवाल आपसे हेकड़ी कर रहा है कि नहीं नहीं होगा, आप करोगे नहीं करूँगा, नहीं कि नहीं होगा, तो कोई बात नहीं भाई, बाद में देखेंगे तुम्हें एक बार दूसरे जो आ रहे हैं उनको। फिर लास्ट में आपको लग रहा है आपके पास टाइम पड़ा है तो उसको देख लो, संभाल लो कि अब आ जा, ठीक है। तो इस प्रकार से ध्यान रखना आपको इस चीज़ का। और टाइम का ध्यान रखें दोस्तों, टाइम का बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि जीके में भी सवाल ऐसे होते हैं, सत्य है सत्य नहीं है, कथन एक कथन दो, तो वहाँ क्या हम सोचते हैं सोचते हैं टाइम चला जाता है। तो घड़ी पर नज़र रखें, सामने दीवार पे घड़ी हो और वो सही हो। कई बार घड़ी तो है धीरे चल रही है, पीछे रह जाए, एग्जामिनर कर हम क्या करें, ठीक है। और घड़ी सही हो, वहाँ जो सेंटर केंद्र अधीक्षक है कमरे में घड़ी नहीं, तो उनसे निवेदन करें कि श्रीमान जी हमारे तो भविष्य का सवाल है, हमारे तो ये घड़ी काम आएगी, सौ दो सौ रुपये लगेंगे, मंगवा लो, ठीक है ना। तो घड़ी जो है ना हर कमरे में लगी हुई हो, हर से मतलब नहीं जिसमें आप उसमें लगी हुई हो और आप अपनी घड़ी ले जाए नहीं, अलाउ नहीं है, ठीक है। तो फिर भी ऐसी स्थितियों की घड़ी नहीं लगी और तो एग्जामिनर से आप पूछते रहेंगे साहब सर कितना टाइम हो गया, सर कितने बज गए, हर बीस मिनट तीस मिनट से, क्यों इतने तो टाइम है, नब्बे मिनट है, तीन बार पूछोगे तो ही हो जाएगा, तीस तीस तीस। तो ध्यान रखना पहले जो आ रहे हैं सवाल उनको कर देना दनादन, ठीक है ना। जीके वाले सिंगल सिंगल लाइन के छोटे छोटे सवाल जो है ना, करंट अफेयर के हुए, राजस्थान जीके के हुए, तो कर ही दोगे आप। हिंदी वाले हुए, आप जिस सब्जेक्ट के हो, पॉलिटिकल हिस्ट्री के, साइंस के या गणित के, किसी न किसी तो अंग्रेजी के, वो पहले कर देना, वो करके और पहले अपना काम जमा देना, जैसे लाडू जमा के रखते हैं ना वैसे कि भाई अपने को अब क्या करना है, ओएमआर ओएमआर विद्यार्थी कई क्या गलती करते हैं कि लास्ट के पाँच मिनट में ओएमआर भरते हैं, फिर तो देखो गलती हो ही सकती है, क्योंकि जैसे घंटे लगी पाँच मिनट आवाज़ लगाते हैं, फिर तो वो धड़कनें ऐसे ही बढ़ जाती है कि लो अब क्या होगा पाँच मिनट में। तो ध्यान रखना आपको कि जैसे ही पच्चीस सवाल किए, देखो तीन भाग बांट लिए, पच्चीस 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 पिचहत्तर सवाल है, पच्चीस सवाल किए आपने, पच्चीस का मतलब सारे पच्चीस नहीं, शुरू के पच्चीस में से आपने मान लो बारह सवाल किए, पंद्रह सवाल किए, दस किए, उनको भर दिया एक शिफ्ट। आगे पच्चीस से पचास तक आप पहुँचे, उनमें से जितने भी आपने किए उनको हमारे में भर दिए। फिर आगे से पच्चीस पचहत्तर से पहुँचे, जो भी हुए भर दिए। ध्यान रखें लास्ट पाँच नहीं दस मिनट पहले आप जितने कर रखे हैं वो भर दिए। फिर जो नहीं आ रहे हैं वो आपने गोला लगा रखा है ना कि इनको बाद में सोचेंगे, इनको बाद में देख लूँगा मैं एक एक को, तो वो जो बाद वाला ना आपका ऐसे गोला लगे हुए उनको पीछे रफ में लिखा हुआ आपका प्रश्न संख्या तेरह, प्रश्न संख्या तेईस, प्रश्न संख्या पच्चीस, तो या तो सीधे वहाँ से निकालोगे, पेपर को पलटने टाइम लगता है। एक विद्यार्थियों ने पिछली बार क्या गलती की थी, इधर हिंदी है सामने अंग्रेजी है, सभी में होता है ना क्वेश्चन पहले हिंदी में फिर इंग्लिश में, हिंदी में इंग्लिश में, फिर हिंदी ओरिजिनल जो हिंदी व्याकरण आई उसके सामने अंग्रेजी व्याकरण थी। अब विद्यार्थी बाहर निकले कि यार अंग्रेजी के सवाल तो आए नहीं, कि कैसे कहाँ थे, कि वो तो वो थे, कि वो तो हमने सोचा ये सामने अंग्रेजी, तो हिंदी की कोई अंग्रेजी थोड़ी होगी, हिंदी व्याकरण की अंग्रेजी थोड़ी आएगी। तो ये भी ध्यान रखना है कि ऐसी गलती ना हो जाए आपसे। और क्वेश्चन संख्या पर नज़र रखो ना, क्वेश्चन संख्या भी तो दी हुई रहती है, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस, तो वो भी ध्यान रखना है। तो इसलिए धैर्य रखें दोस्तों। ग्यारहवां सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है कि आपने देखो इमोशनली आप सोचिए कितनी तैयारी की, लोगों की उम्मीदें हैं, परिवार की है, समाज की है, वो सब साइड में छोड़ो, आपकी अपने आप से उम्मीदें हैं, आपने मेहनत की है, आप सफलता के हकदार हैं। अब exam hall में आपने अगर गलती कर दी, आप घबरा गए, ओएमआर गलत भर दी, ध्यान नहीं दिया, दूसरे की जगह बैठ गए, ओएमआर दूसरे की दे दी, फिर एग्जामिनर से दस मिनट बाद वापस ली, आप खुद भी सचेत रहो ना, आपके रोल नंबर सीरीज पहले कंफर्म कर लें कि सर ओके है क्या, एकदम खोल लें क्या, नंबर भर दें क्या, इसे कंफर्म कर लें। कई बार एग्जामिनर भी गलत बांट देते हैं, भूल हो जाती है, ट्रेनिंग नहीं लेते हैं, तो सीरीज़ वगैरह सही आ गई क्या आपकी, उनसे भी नुकसान हो जाता है। रोल नंबर गलत भर दिए, पाँच नंबर गए, रोल नंबर सावधानी से भरें, गोले सही तरीके से काले करें, दो गोले या आधा या फिर वो नहीं करें, छोटी छोटी चीज़ें आपके मायने रखेगी। और धैर्य रखें। जहाँ कहीं भी प्रॉब्लम आ रही है, एक मिनट आंखें बंद करके आधा मिनट लंबा श्वास लें, पानी की घूंट लें और अपने आप से कहें कि नहीं, वापस हिम्मत से सोचो और हर पर्सन के साथ जूझो। एग्ज़ाम आपने कितनी तैयारी की जितना मायने रखता है उतना ही मायने रखता है परीक्षा हॉल में आपके द्वारा दी गई प्रस्तुति। युद्ध के दौरान आप कितना कौशल दिखा रहे हैं वो भी बहुत बड़ी चीज़ है। तो ये तो आपके लिए एक कैरियर का युद्ध है जिसमें कि आपको एकदम नैतिक तरीके से अपनी बेहतर से बेहतर सर्वोत्तम प्रस्तुति देनी है। धैर्य से प्रश्नों को हल करें। इग्नोर, जैसे वो क्या एलिमिनेट वाला रखते हैं ना कि चार ऑप्शन है, तो जो नहीं आ रहा उसको क्लियर, जैसे मतलब जो नहीं है लागू उसको क्रॉस कर दें। क्रॉस करते समय ध्यान रखें, अगर गलत जल्दबाजी में कर दिया तो फिर वो दिमाग में आएगा ही नहीं दोबारा, तो वो ऑप्शन है। रिस्क भी आपको कुछ तो लेनी है दोस्तों, ये नहीं क्योंकि एग्ज़ाम हॉल में तो कन्फ्यूज़न ही कन्फ्यूज़न वैसे ही होता है, तो डरना नहीं है। कुछ प्रश्नों में जहाँ आपको लग रहा है रिस्क लेनी है, आ, कोशिश करें कि अधिकतम स्कोर हो आपका। और फिर देखो ऊपर वाले पे है, मेहनत आपने की है, मेहनत का फल मिलेगा। आप अपनी तरफ से बेस्ट धैर्य के साथ में बेस्ट करने का प्रयास करें। माता पिता का, गुरुजनों का, बड़ों का, आपके अपनों का, सबका आशीर्वाद और प्यार आपके साथ है। जैसे एग्ज़ाम हॉल से बाहर निकल जाएं, थोड़ी देर तो चलो देखो चर्चा होती है कि भाई आप घर तक पहुंच रहे हैं तब तक साथ में लोग हैं, संभाग स्तर पे आया है तो रास्ते में डिस्कस करते आओगे, इसका क्या किया उसका क्या हुआ, हम लोग यूट्यूब पर भी लगाएंगे और भी लोग लगाएंगे। तीन चार घंटे लास्ट जैसे ही घर पहुँचे उसी दिन बस उस जीके वाले पेपर को बंद करके हाथ जोड़ के रख दो कि बस मुझे तो दोबारा मत दिलवाना, बस सिलेक्शन करवा देना, रख दो और अगले पेपर में जुट जाओ, क्योंकि उसी को ज़्यादा बार बार मिलाते रहे हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। और तीस क्वेश्चन का भी आप पूरा अपनी तरफ से मत करना, क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं है, एक आधे सवाल डिलीट भी हो जाते हैं, उत्तर भी चेंज हो जाते हैं, तो ये नहीं सोचें कि भाई हमारे कितने क्या बैठ रहे हैं। आपको तो अपनी तरफ से बेहतर मैक्सिमम जितना बेस्ट हो सकता है उतना करना है। तो ये मेरी तरफ से ग्यारह महत्वपूर्ण बातें थी, निश्चित रूप से आपके एग्ज़ाम के लिए उपयोगी साबित होगी। जितना बन पाया, मैंने भी जितना समय बहुत कम मिला, हालांकि कुछ वीडियोस वगैरह लगाए थे करंट अफेयर के, और भी टेस्ट सीरीज़ भी दी थी। आप लोगों को उम्मीद है कि वो भी उपयोगी साबित होगी। आप लोगों ने भी जितना किया उतना बहुत है। अब चिंता छोड़ो कि ये टॉपिक रह गया, उसको देखा ही नहीं, कोई बात नहीं। आप ये सोच के जाओ कि जो नहीं देखा उसमें से नहीं आएगा, और जो पढ़ के गए हैं उसी में से आएगा, और जो नहीं भी पढ़ा है उसको भी आप अपने दिमाग से, तर्क शक्ति के बल से, आप अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हुए आप उसको सही कर दोगे और सफलता आपको मिलेगी। ढेर सारी शुभकामनाएं।